दोस्तों, इस वीडियो में हम पूछेंगे जीके का पांच बड़े ही मज़ेदार सवाल जो आपके जीवन बनाने में कभी भी मदद करेगी और हर बीमारी से लड़ने की आप में वो क्षमता हो जाएगी कि आप अपने साथ एक दूसरे को देखभाल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक, बैड किसको नहीं खाना चाहिए? दोस्तों, इसको खाने से कौन कौन बीमारी होती है नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, इसका सही आंसर है अस्थमा वाले रोगियों को नहीं खाना चाहिए। और जो लोग ऐसे भी बगैर नमक का खाते हैं, ज़्यादा बैर खा लेते हैं तो टीबी पकड़ लेता है, सर्दी खांसी जुकाम बुखार हो जाता है। इसलिए ज़्यादा बैर बिल्कुल ना खाएं दोस्तों, बैर खाने से बहुत हानि होती है। सवाल नंबर दो, खीरा खाने से क्या फ़ायदा मिलती है हम लोग को? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तों की अच्छा जानकारी मिलती रहे। दोस्तों, इसका सही आंसर है पेट साफ रहता है, सुंदर रहता है, घुटनों में दर्द, डांड पीठ में दर्द नहीं होता है। उसमें भी तीन प्रकार की होती है। कोई भी चीज़ है दुनिया में, देश में हमारे, तो तीन प्रकार की होती है। उसमें से अच्छा वाला चीज़ खाना चाहिए दोस्तों कि कोई प्रकार की बीमारी बिल्कुल ना हो पाए दोस्तों। सवाल नंबर तीन, करेला खाने से क्या क्या फ़ायदा मिलती है हम लोगों को? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, इसका सही आंसर है करेला खाने से तीन बीमारी कभी नहीं होती है। शुगर नहीं होता है, समझिए, बुखार नहीं होने की संभावना रहता है और खून साफ रहता है तो कैंसर होने की संभावना नहीं रहती है। इसीलिए ये तीन बीमारियों से बचना है। फोड़ा फुंसी, दाद खाज खुजली भी नहीं होती है। ऐसे तो सात। सवाल नंबर चार, बच्चे लोगों को किस गाय का दूध पिलाना चाहिए? दोस्तों ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, इसको ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, इसका सही आंसर है देसी गाय का दूध पिलाना चाहिए, नहीं तो जो है बच्चे की दिमाग कमज़ोर हो जाता है तो बाद में आप लोग पछताओगे। तो पछताना नहीं है तो अगर गाय का दूध पिलाते हैं तो बच्चे दिमागदार होगा, पढ़ाई में उनकी मन लगेगी। सवाल नंबर पाँच, भैंस का दूध बच्चे को पिलाने से क्या नुकसान होती है बच्चे लोगों को? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तों। दोस्तों, इसका सही आंसर है भैंस का दूध पिलाने से दिमागी जो है उनकी भैंस की तरह हो जाता है, दिमाग कमज़ोर हो जाती है, शरीर में खून बनता है, कैल्शियम की कमी को तो पूरा पूरा करता है, लेकिन उनके पास में दिमाग नहीं होता है। इसलिए भैंस का दूध बच्चे लोग को भूल करके भी नहीं पिलाना चाहिए। बीस बरस तक कभी भी गाय का दूध पिलाएं, वो भी देसी, जर्सी का नहीं। Thank.